Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं रुचिका और आज वीडियो होने वाला है एक वुलन टॉप से रिलेटेड। इसको मैंने कैसे अच्छी सी एक कुर्ती में कन्वर्ट किया है तो आप एक लुक देख लीजिए, उसके बाद वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर इस टॉप की स्लीव्स भी काफ़ी लंबी थी तो मैंने एक वुलन कुर्ती से ही इसको नाप लिया। शोल्डर से बिल्कुल बराबर से रख के जितना नीचे की एक्स्ट्रा थी उतना कट कर लिया और इसके साइड में जितना हमें फोल्ड करना है बस उससे थोड़ी सी एक्स्ट्रा ही सिलाई खोलेंगे। बहुत ही लाइटली हाथों से मैं इसको पकड़ रही हूँ क्योंकि इसकी ये मतलब खुलने का डर है, वुलन है इसलिए। तो मैंने पहले एक ही स्लीव को कट किया है और उसको तैयार कर लूँगी, सिल लूँगी मतलब फोल्ड करके ताकि ये खुले नहीं। उसके बाद मैं दूसरी वाली को इसी तरीके से बनाऊँगी। तो यहाँ पर मैंने साइड का थोड़ा थोड़ा सा खोल लिया है जितना फोल्ड करने में ईजी रहे। और फोल्ड करने के बाद इसको सिर्फ एक सिंगल फोल्ड करके ही फोल्ड कर ले रही हूँ। जैसा कि मेरे पुरानी वाली जिस कुर्ती से मैंने नापा है उसमें भी इसी तरीके से फोल्ड है, डबल फोल्ड नहीं है, तो मैंने भी सेम कर लिया। तो ये एक स्लीव मैंने तैयार कर ली और इसके बाद देखिए इसी कटी वाली स्लीव को ही मैंने दूसरी वाली स्लीव पे रख लिया है और इसको कट कर लेंगे बराबर से ही और ये दोनों ही मैंने तैयार कर ली हैं। इसके बाद अब हम आते हैं अपने नेक पे जो कि बहुत ही स्टाइलिश बनने वाला है। तो इसके लिए मैंने पहले तो आप एक और आइडिया मैं दे रही हूँ आपको, आप ले सकते हो। एंड मैंने जैसे बनाया वो आपने पहले देख लिया है, बट आप इस तरीके से भी अगर आपको हाई नेक नहीं पहनना है तो आप इस तरीके से भी इसको करके और स्टिच कर सकते हैं। बट मेरे दिमाग में कुछ और ही चल रहा था तो मैंने इसको एक स्टाइलिश लुक दिया। इसके लिए मैंने क्या किया, बीच में से इसको बिल्कुल मार्किंग कर लिया। पेन से आप देख सकते हो बहुत हल्का हल्का सा मार्क मैंने कर लिया है। एंड इसको बीच में से कट कर लूँगी, बट पूरा मैंने नहीं किया है, देख सकते हो आप, थोड़ा सा छोड़ दिया है डेढ़ इंच के आसपास। एंड इसको अब सीधा कर लिया है। सीधा करने के बाद यहाँ पर से मैं सिलाई लगा लूँगी बहुत किनारे किनारे ताकि ये खुले नहीं, जो भी मुझे करना है, क्योंकि ये वुलन है, खुलता बहुत जल्दी है। आ, तो मैं यहाँ पर बहुत एकदम किनारे किनारे पर ही एक सिलाई लगा ले रही हूँ। और ये सिलाई बस मैं अभी फ़िलहाल के लिए ही लगा रही हूँ क्योंकि अभी मैं इसमें इंटरलॉकिंग करूँगी हाथ से, तो उतने में हाथ से जो खिंचाव पड़ेगा ना, क्योंकि यहाँ पे बॉर्डर तो बना हुआ नहीं है, वुलन है एंड खुलता बहुत जल्दी है जैसा कि मैं बार बार बोल रही हूँ। एंड इसलिए आ, मैंने सिलाई लगा ली ताकि अभी मैं हाथ से जो कर रही हूँ ताकि ये खिंच खिंच के खुले ना। और देखिए इंटरलॉकिंग मैं कैसे कर रही हूँ, आप पास से भी देख लीजिए, बिल्कुल धागा हमें एक साइड ही रखना है और इस तरीके से हमें धागा फंदाते हुए सिल लेना है और ये बिल्कुल इससे सिक्योर हो जाएगा, बिल्कुल भी टेंशन नहीं है कि खुलेगा। देख लीजिए पास पास काफ़ी मैं कर रही हूँ।
ये देखिए पास से मैं बिल्कुल दिखा रही हूँ आपको, बिल्कुल भी ये ख़राब नहीं लग रहा है, बिल्कुल भी लग नहीं रहा है कि हमने हाथ से कुछ किया है तो ऑड लगेगा या दिखेगी स्टिचिंग, ऐसा कुछ भी नहीं है। एंड इसी तरीके से मैं इसको पूरा कंप्लीट कर लूँगी।
और इसके बाद मैंने ली है कुछ प्यारी प्यारी सी बीड्स छोटी छोटी सी। एंड इसको मैं लगाऊँगी इसी किनारे पर। बिल्कुल ये देखिए इस तरीके से किनारे पर लगा ले रही हूँ। अगर आप बीड्स नहीं लगाना चाहते हैं तो आप क्या करिए, सिलाई लगाने के बाद जैसे मैंने इंटरलॉकिंग की है आप वो भी मत करिए। आप कोई सिंपल सी लेस ले लीजिए, सुंदर सी पतली सी, या फिर आप कोई रिबन यहाँ पर लगा दीजिए, तो आपको बीड्स भी लगाने की ज़रूरत नहीं है और ना ही इंटरलॉकिंग करने की ज़रूरत है। तो आप इस तरीके से भी बना करके इसको एक प्यारा सा लुक दे सकती हैं। तो बीड्स पूरे में लगा करके मैंने इस तरीके से कंप्लीट कर लिया है। ये देखिए किनारे से लगाना स्टार्ट किया था दोनों साइड से और बीच में ला करके एंड कर रही हूँ। एंड दोनों कॉलर को अब एक के ऊपर एक, बिल्कुल जहाँ से हमने कट किया है बिल्कुल हल्का सा ही मैंने एक के ऊपर एक को चढ़ा दिया है और उसके ऊपर मैंने एक ही सेंटर वाली बीड को टांग दिया है। तो इस तरीके से मैंने ये भी कंप्लीट कर लिया। एंड अब देख सकते हो आप ये एक बहुत सुंदर सी कॉलर बन गई है। लेकिन अभी अगर इसी तरीके से आप इसको वेयर करेंगे तो ये बिल्कुल सीधा सीधा ही जाएगा। तो मैंने क्या किया, मुझे एक और बढ़िया सा लुक चाहिए था, तो मैंने इसके कोने को उठा करके जितना, मतलब ये अपने मन से जितना जाएगा उससे थोड़ा सा और नीचे कर दिया है, जिससे एक बहुत प्यारा सा शेप मिल जाएगा हमें। तो मैं यहाँ पर इसी तरीके से दोनों के जो कॉर्नर्स हैं बिल्कुल कोने पर ही टाँके लगा दूँगी तीन चार और इसको सिक्योर कर लूँगी। और इसे देखिए इस तरीके का इसका लुक आ जाएगा। एंड इसके बाद ये टॉप लूज़ काफ़ी ज़्यादा था, तो अब मैं अब इसको थोड़ा सा फिटिंग कर लेती हूँ। बहुत ज़्यादा फिटिंग की ज़रूरत नहीं है क्योंकि वूलन है,
इसलिए बस थोड़ा सा अपने शेप में देने के लिए इसको एक्स्ट्रा सिलाई लगा ले रही हूँ। देख सकते हो आप कितना छोड़ करके मैं लगा रही हूँ। एंड इसको लगाती जाऊँगी। स्लीव से स्टार्ट किया है एंड इसको लगाऊँगी क्योंकि मैं, मुझे अभी इसके साइड स्लिट्स भी खोलने हैं। ये टॉप है, काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग है तो अच्छा भी नहीं लग रहा है, इसलिए मैं इसको एक कुर्ती का भी लुक दे रही हूँ। तो इसलिए मैं इसको जहाँ से मुझे साइड स्लिट्स ओपन करने हैं वहाँ तक ही इसकी सिलाई लगा रही हूँ। तो वहाँ तक लगा करके और थोड़ा सा बैक करके इसको निकाल लूँगी। और इसी तरीके से दूसरी साइड भी, मतलब स्लीव से लेके जहाँ तक साइड स्लिट्स ओपन करने हैं वहाँ तक सिलाई लगा ली है। एंड इसके बाद देखिए यहाँ पर टॉप है तो यहाँ पर सिलाई खुली तो है नहीं इसकी। एंड जहाँ तक मैंने सिलाई लगाई है वहाँ तक कि मैं दोनों साइड ओपन कर लूँगी, सिलाई इसकी खोल लूँगी। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने इसको खोल लिया है एंड अब इसको फोल्ड कर लूँगी।
अब देखिए क्योंकि ये टॉप है और टॉप में क्या है, नीचे बॉर्डर बना हुआ है, इसलिए बॉर्डर की चौड़ाई थोड़ी कम है, मतलब ऊपर के कंपैरिजन में नीचे थोड़ा ये सकरा है, इसलिए मैंने नीचे बहुत पतला सा फोल्ड किया है क्योंकि यहाँ पर जो सिलाई अभी मैंने खोली है और एंड में ये खुलेगा नहीं, मतलब यहाँ पे मैंने कटिंग तो की नहीं है, यहाँ पे ऐसा है कि यहाँ पे अपने आप से खुलेगा नहीं, तो बस बहुत हल्का हल्का सा ही नीचे फोल्ड कर दिया है और ऊपर जा कर के मैंने जहाँ से बॉर्डर ख़त्म हो रहा है वहाँ से मैंने इसको थोड़ा सा चौड़ा मोड़, मोड़ा है, मतलब ज़्यादा चौड़ा फोल्ड कर लिया है, जिससे ये ऊपर और नीचे इक्वल हो जाए थोड़ा सा। तो इसी तरीके से मैं इसको फोल्ड कर ले रही हूँ।
और यहाँ पर पहुँच के देखिए टॉप को घुमा लेना है इस तरीके से और हमें आ जाना है दूसरी साइड इस तरीके से। एंड इसके बाद फिर से हम घुमा लेंगे फोल्ड करने के लिए। तो दूसरी साइड भी मैंने ऊपर, क्योंकि ये मोटा है बताया मैंने, चौड़ा ज़्यादा है, इसको भी मैं उसी तरीके से फोल्ड कर रही हूँ। मतलब ऊपर थोड़ा सा चौड़ा चौड़ा कपड़ा मैंने लिया है और नीचे के साइड मैंने इसको बिल्कुल हल्का हल्का सा ही फोल्ड किया है और इस तरीके से मैंने इसको कंप्लीट कर लिया है। और सेम इसी तरीके से मैं दूसरी साइड भी साइड स्लिट्स इसके ओपन कर लूँगी, मतलब सिलाई लगा लूँगी और ओपन हो जाएगा ये। तो चलिए दूसरी साइड भी मैं इसको कंप्लीट करने के बाद आपको दिखाती हूँ कितना इसका लुक चेंज हो जाएगा, आप खुद ही देखिएगा। तो ये देखिए बनने के बाद ये कुछ इस तरीके का हो गया एंड मैं अब आपको वेयर करके भी दिखाती हूँ। तो ये देखिए ये है इसका पहले वाला वीडियो, मैंने शूट कर लिया था पहले से ही ताकि मैं आपको अच्छे से दिखा पाऊँ ये कैसा था और बाद में ये कैसा बन गया। और देख सकते हो आप कितना ज़्यादा लूज़ है, कितना ज़्यादा लॉन्ग है, स्लीव्स इसकी बहुत ज़्यादा लॉन्ग थी एंड लूज़ भी काफ़ी थी। और हाई नेक देख लीजिए, हाई नेक हाई नेक है बट इतना ज़्यादा बड़ा हाई नेक मतलब चौड़ा चौड़ा सा लग रहा था, बहुत ऑड लग रहा था। तो मैंने इसको बनाने के बाद ये देखिए कितना सुंदर इसको बना दिया है। एंड आपके पास भी अगर हाई नेक हो तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। नेक देखिए कितना प्यारा लग रहा है। मैंने जो कॉर्नर्स को उठा करके नीचे की साइड फोल्ड किया था ना, नीचे की साइड जो टाँके लगाए थे उससे और भी ज़्यादा इसका शेप अच्छा सा आ गया है। पीछे देखिए अच्छी सी हमारी कॉलर बन गई है। और नीचे की साइड मैंने इसको ओपन करके देखिए एक कुर्ती का भी लुक दिया है जो कि बहुत ही प्यारी अब लग रही है। कुर्ती ही आप बोल सकते हो, ये बहुत प्यारी सी कुर्ती बन गई है एक टॉप से। तो उम्मीद करती हूँ मेरा ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा और ये मेरा एक्सपेरिमेंट हाई नेक टॉप के ऊपर आपको बहुत अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट करके बताना मत भूलिएगा। और अगर चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल के ऑप्शन पर टिक कर लीजिएगा ताकि आपको मेरी सभी आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन समय पर मिल जाएगी। एंड मिलती हूँ अपने किसी नए इंटरेस्टिंग से वीडियो के साथ। Till then bye bye, take care, thank you so much.